Hello my YouTube family, welcome back to my channel Fashion and Lifestyle by Shivani. Hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आज मैं आप सभी को, मेरे स्पेशली यूट्यूब फैमिली को थैंक यू कहना चाहती हूँ कि आप सब धीरे धीरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। और आपको करना कुछ भी नहीं है, आप मेरी वीडियो देख रहे हो, साइड पे बेल आइकन है, जाके उसको फटाफट से प्रेस कर देना और जस्ट उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे जाके क्लिक कर देना और चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, जिससे आपको मेरी नोटिफिकेशंस मिलेंगी, लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहेगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक भी कर दीजिए। सो, अब हम स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो, जो कि है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Japanese secret to glowing skin. हम सभी को पता है कि Japan की जो वुमेन्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होती हैं, वो स्पेशली अपनी ब्यूटी के लिए जानी जाती हैं। ऐसा क्या है कि जिसकी हेल्प से उनकी स्किन हमेशा एकदम टोन्ड होती है, एकदम फ्रेश होती है और एकदम गुड लुकिंग होती है। Thanks to the beauty blogging culture, जिसकी हेल्प से हमें ये पता चला है कि Japan की जो वुमेन्स होती हैं कि वो ब्यूटीफुल क्यों होती है, वो इतनी यूथफुल कैसे दिखती हैं। सो, आज मैं वही सीक्रेट आपके साथ डेफिनेटली शेयर करूंगी, जिससे आपकी स्किन भी एकदम टोन, फ्रेश और यूथफुल दिखेगी। So let's get started. First of all मैं आपको बताती हूँ कि ऐसा कौन सा इंग्रेडिएंट है जो वो यूज़ करते हैं जिसकी हेल्प से उनकी स्किन एकदम हेल्दी लगती है। वो है राइस। सबके घर पे चावल होते हैं ना, हाँ, तो वही चावल की बात की जा रही है, राइस की। वो अपनी स्किन के लिए बेसिकली राइस को यूज़ करते हैं, जो कि आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा मैजिकली वर्क करता है, जितना कि हमें पता भी नहीं होता। सो, अब राइस में क्या होता है, राइस में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि आपके स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। राइस में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो आपके स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। बस हमें पता होता नहीं है, इसलिए हम कभी उसे अपने फेस पे अप्लाई नहीं करते हैं। राइस सेंचुरी से Japan के वुमेन्स यूज़ करती आ रही हैं अपनी स्किन के लिए। वो नहाने के लिए भी समटाइम्स इसको यूज़ करती हैं और फेस पे भी अप्लाई करती हैं। सो, ऐसा क्या है जो राइस में है? राइस में ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो कि आपकी स्किन को इलास्टिसिटी प्रोवाइड करते हैं, जिसकी हेल्प से आपकी स्किन एकदम फर्म और स्मूथ हो जाती है, प्लस वो बिल्कुल यूथफुल दिखती है। आपके फेस पे बहुत जल्दी से एंटी एजिंग साइंस नहीं आते, रिंकल्स नहीं आते, तो आपकी स्किन नेचुरली बहुत अच्छी लगेगी अगर रिंकल्स नहीं आएंगे तो। सो, अगर हम भी रेगुलर एप्लीकेशन करें राइस की अपने फेस पे तो नेचुरली हमारा फेस भी उतना ही ग्लोइंग हो जाएगा। बस हम लोग इतना अपनी स्किन का ध्यान नहीं रखते, वो लोग अपनी स्किन का बहुत ध्यान रखते हैं। डेफिनेटली मैं किसी ना किसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी ज़रूर कि वो ऐसा क्या-क्या अपनी स्किन के लिए या अपनी लाइफस्टाइल में ऐड करते हैं जिसकी हेल्प से उनकी स्किन एकदम फर्म दिखती है। सो वो हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर कभी ना कभी उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि अभी हम इस वीडियो को इतना लंबा नहीं करने वाले हैं। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने राइस को किस किस तरीके से अपनी स्किन पे यूज़ करना है, जिसकी हेल्प से आपकी स्किन भी एकदम जापानीज़ जैसी हो जाएगी और आपकी स्किन बिल्कुल ग्लो करेगी। सो, अब मैं आपको बताती हूँ कि हमने जो राइस, सबसे पहले क्या करना है, हमने राइस का एक अच्छा सा पेस्ट बनाना है। वो कैसे बनाना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपने राइस फ्लावर लेना है, यानी कि चावल का आटा। वो सभी को मैंने बताया हुआ है, हर बार वीडियो में बताती हूँ। पास राइस फ्लावर नहीं है तो घर पे चावल को पीस लो, एक पाउडर बना लो, वो बन गया हमारा चावल का आटा। हमने टू टेबल स्पून ऑफ चावल का आटा लेना है, हमने टू टेबल स्पून मिल्क लेना है और थोड़ा सा रोज़ वाटर लेना है। हमने इन तीनों को ऐड करके एक कंसिस्टेंसी बना लेनी है, एक पेस्ट जैसी, और उसे अपनी स्किन पे अप्लाई करेंगे। अब मैं आपको इसे अपनी स्किन पे अप्लाई करके दिखाती हूँ। सो, अब मैं आपको राइस फ्लावर, मिल्क और रोज़ वाटर को मैंने मिक्स करके एक पेस्ट बना लिया है। अब हम इसे अपने फेस के ऊपर अप्लाई करेंगे। Make sure your hands are clean and your face is also clean. तो अब हम इसे अपने फेस पे अप्लाई करते हैं अच्छे से, इवनली धीरे धीरे आपने इसे अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है। जब भी हम कोई भी होम रेमेडी यूज़ करते हैं सो उसके लिए हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए कि ये आपकी स्किन पे अमेजिंग बेनिफिट दिखाएगी और नेचुरली तभी वो दिखाएगी, तो इतना सोचना ज़रूरी है। अभी इवनली अच्छे से अप्लाई हो गया। अगर आपको अपनी नेक भी पे भी आपको थोड़ी ब्लैकिशनेस है तो आप उस पर भी इसको अप्लाई कर सकते हो। So wait for ten to fifteen minutes, जब तक ये ड्राई हो जाता है देन वाटर की हेल्प से रिंस कर लेंगे हम। आफ्टर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स मैंने अपने फेस को अच्छे से वाटर की हेल्प से रिंस कर लिया and you can easily see कि इससे आपकी स्किन कितनी ब्राइटन हो जाती है, जस्ट लाइक जापानीज़। देखो, अगर वो अपनी स्किन पे राइस को यूज़ कर रहे हैं तो कुछ सोच समझ के यूज़ कर रहे होंगे ना। सो आप भी उसे यूज़ करो तभी आपको पता चलेगा। आप देख सकते हो ईजिली आपकी स्किन कितनी अच्छी हो जाती है। मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है। अब हमने अपनी स्किन पे ये राइस फ्लावर का पेस्ट लगाया था, ये ड्राई हो गया, अब हमने इसे वॉश आउट कर दिया। सो देन उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम बनाएंगे एक अच्छा सा टोनर जो कि राइस वाटर का टोनर होगा। आपने बहुत सुना होगा कि हमेशा आजकल के प्रोडक्ट्स में राइस वाटर का बहुत यूज़ किया जाए क्योंकि ये आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। सो, आज हम भी नेचुरल वे से राइस वाटर बनाएंगे जो कि आपकी स्किन को बहुत अच्छे से प्रोटेक्शन भी देगा, प्लस आपकी स्किन को बहुत हैप्पी हैप्पी बना देगा। सो, मैं आपको बताती हूँ कि हमें राइस टोनर को, राइस वाटर टोनर को कैसे बनाना है। हमने थोड़े से चावल लेने हैं जिस क्वान्टिटी में आपने टोनर को बनाना है। सो, मैं बात करती हूँ हाफ कटोरी ऑफ राइस। हमने उसे अच्छे से धो के पानी में सोक करके रख देना है। इन द हॉट वाटर, हमने गर्म पानी में चावलों को सोक करना है, भिगोना है गर्म पानी में तीस से चालीस मिनट के लिए, जिससे कि क्या होगा कि हमारा जितना भी चावलों का असर होता है वो सारा का सारा उसके पानी में आ जाएगा और वही पानी मैजिकली हमारी स्किन के ऊपर काम करेगा। तो तीस से चालीस मिनट के लिए जो राइस को मैंने गर्म पानी में भिगो के रखा था वो मैंने छान लिया है। आप देखोगे, देखो हमने इसे गर्म पानी में डिप किया था अच्छे से, इसीलिए इसका कलर देखो कितना अच्छा हो गया। अब कुछ नहीं करना, बस आपने इसको ये स्प्रे बोतल में डाल लेना है।
सो, अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें इसे यूज़ कैसे करना है और इसके बेनिफिट्स क्या हैं। राइस वाटर के अंदर होता है स्टार्च, जो कि हमारे फेस पे कोई इन्फ्लेमेशन है, कोई रेडनेस है, इचिनेस है, सनबर्न है, ब्लेमिशेज है, डार्क स्पॉट्स है, ये हर चीज़ को सूद करता है। तो इसकी हेल्प से आप देखोगे कि आपकी स्किन एकदम सूद हो जाती है, हाइड्रेट हो जाती है। इतना अच्छा हाइड्रेशन आपकी स्किन को ये प्रोवाइड करता है जितना हाइड्रेशन इवन मॉइस्चराइजर भी आपकी स्किन को नहीं प्रोवाइड कर पाता। सो, आपने, आपने देखा होगा कि जो राइस वाटर है वो हमारे Skin Care का एक पार्ट बन चुका है। Rice water also become an effective skin care ingredient nowadays. ये बिल्कुल सिमिलर है आयुर्वेदिक स्किन रिचुअल्स की तरह, क्योंकि आपके स्किन पे बिल्कुल आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की तरह ही वर्क करता है। सो, अगर हम देखो ना, हम घर पर ही बैठ के इजीली अपनी स्किन को इतना अच्छा हाइड्रेशन दे सकते हैं तो क्यों ना दें, है ना। सो, अब हम इसको अच्छे से अपने स्प्रे करके अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। ये आपकी स्किन में खुद ही मर्ज हो जाएगा, क्योंकि अभी आपने राइस फ्लावर को अपने फेस पे लगाया था तो उससे आपके पोर्स अच्छे से क्लीन हो जाते हैं, तो उसके बाद ये भाग के आपके फेस के अंदर चला जाता है। तो आप खुद देख सकते हो कि ये कितना अच्छा नरिशमेंट देगा ना आपकी स्किन को, यू कांट बिलीव। जब आप यूज़ करोगे तभी आपको पता चलेगा कि ये कितना बेनिफिशियल है आपकी स्किन के लिए। सो, अब ये जो हमने टोनर बनाया है, अब हम इसे अप्लाई करेंगे अपने फेस के ऊपर। तो ये थी हमारी आज की एक बढ़िया सी रेमेडी जो कि हमारी स्किन को एक प्रॉपर नरिशमेंट प्रोवाइड करती है, हाइड्रेशन प्रोवाइड करती है। आप इस टोनर को day and night both times use करोगे। कभी-कभी क्या होता है, जब हम एकदम से गर्मी से बाहर से आते हैं तो उस टाइम आप इसे अपनी स्किन पे लगाओ, आपको देखना कितना रिलैक्सिंग लगेगा। So use this, this is the best ever toner for your skin.
So ये थी हमारी आज की वेरी इफेक्टिव रेमेडी, बिल्कुल आपकी स्किन को जापानीज़ की तरह टोन रिफ्रेशिंग बना देगी। सो, आपने करना है कि आपको इस रेमेडी को फॉलो करना है घर पे और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपने जब इस रेमेडी को अपने फेस पे अप्लाई किया तो आपको कैसा लगा, कैसा रिजल्ट मिला, आपकी स्किन कैसी हो गई इससे, तो आप मुझे ये चीज़ ज़रूर बताना। सो, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।